हाँ ठीक है गोरिल्ला भाई, जब मैं तुझे बुलाऊं तो तू आ जाइयो, अभी तू घर के बाहर ही रुक। अच्छा ठीक है चिंटू भाई, मैं तेरे घर के बाहर ही रुका हूँ। पापा ने मुझे एक महीने से पॉकेट मनी नहीं दी है, मगर आज उन्होंने मुझे पॉकेट मनी नहीं दी ना तो उनको अच्छे से सबक सिखाऊँगा। आज तो अपनी पॉकेट मनी लेकर ही रहूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। चलो, चलता हूँ पापा के पास अब। पापा, मुझे पाँच सौ रुपए दे दो, पार्टी करनी है। कई दिनों से पार्टी नहीं की मैंने। अरे चिंटू बेटा, आज तो नहीं मिलेंगे पैसे, एक हफ़्ते बाद फिर से आइयो। अरे पापा, मैं आपकी कोई नौकरी कर रहा हूँ क्या, जो बार बार बहाना बनाकर टाल देते हो और मेरी पॉकेट मनी नहीं देते? मगर आज तो मुझे अपनी पॉकेट मनी चाहिए किसी भी कीमत पर। लाओ, दो मेरी पॉकेट मनी। तेरे को बोल दिया ना मैंने कि एक हफ़्ते बाद आइयो, तेरे को समझ नहीं आता। चल जा अब यहाँ से। नहीं जाऊँगा मैं, नहीं जाऊँगा। बिना पॉकेट मनी लिए बिना नहीं जाऊँगा। नहीं जाएगा तू। लठ कहाँ है मेरा? अरे चिंटू की मम्मी, मेरा लठ लेकर आ तो। मेरे लठ बजाओगे, अभी बताता हूँ। गोरिल्ला भाई, आजा अंदर। पापा पॉकेट मनी नहीं दे रहे। अबे, तू कौन है बे? मैं गोरिल्ला हूँ, गोरिल्ला, चिंटू का दोस्त। अबे गोरिल्ला, तू चिंटू का दोस्त है तो यहाँ क्या करने आया है? जा अपने घर पर। मैं चिंटू की मदद करने आया हूँ। मदद? तू कैसी मदद करने आया है चिंटू की? तुम चिंटू की पॉकेट मनी क्यों नहीं देते हो? उसे एक महीने से पॉकेट मनी नहीं दी तुमने। अबे, उसे पॉकेट मनी नहीं मिली तो तू क्यों परेशान हो रहा है? सुन लो, चिंटू मेरा बहुत ही खास दोस्त है। अगर उसे परेशानी होती है तो मुझे भी परेशानी हो जाती है। लाओ लाओ, अब जल्दी से चिंटू की पॉकेट मनी दे दो उसे। पॉकेट मनी चाहिए, लगता है तुम दोनों ऐसे नहीं मानोगे। अभी अपना लठ लेकर आता हूँ, रुक जाओ जरा। अरे छोड़ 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 दे मुझे मुझे ऊपर क्यों उठा दिया तूने? मुझे जाने दे, छोड़ छोड़। अ, अ, अरे चिंटू बेटा, ये ले मेरा पर्स, इसमें पूरे महीने की नहीं पूरे साल की पॉकेट मनी है तेरी। जा एंजॉय कर। अब की ना तुमने मर्दों वाली बात। अ, अरे गोरिल्ला, अब तो नीचे उतार दे मुझे। कमाल कर दिया गोरिल्ला भाई तूने। चल चलते हैं पार्टी करने अब। चल चिंटू भाई।